वाइस गुड मॉर्णिंग टू आलाफ यू मैं सौर आफ साइबर आसा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे हंसते होंगे और मुस्कुराते होंगे आज हम फिर एक धमाके दार एक्सपेरिमेंट लेकर आ गए हैं आप लोगों के सामने तो क्रिपया वीडियो को देखते रही अगर सबस्क्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो फिर देखो तो मैंने जब भी वीडियो बनाया है तो यह बताया है कि Science जो होता है वो क्या होता है किस के लिए जिसको नहीं आ रहा है अब जिसको आ रहा है उसके लिए तो नॉर्मल है ठीक है तो आज हम एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं ध्यान से देखिएगा यह एक्सपेरिमेंट होगा फायर ओ स्वारी अब मेरे पास है एक जादू इस जादू को मैं आप लोगों को बता दोंगा ठीक है आप लोग देखती है यह अब इस गुबबारे को यह चोटा सा हवा जाएगी और हवा कैसे जाएगी आप लोग देखते रहे हैं कि आप लोग भी गुबारे से खेलते होंगे इस से ज्यादा तो मैं मुझे फूला लेता तो यह फूल रहा है फूल ने दो तब तक इसको अब देखो यह फूल चुका है ठीक है तो देखो अब होगा फायर है तो फायर करने के लिए आप लोग तैयार हो जाओ देखो कि इसी को कहते हैं साइन्स यह यह अगर आप लोगों को पता नहीं है आप लोगों को पता नहीं है तो क्रिपिया घर पर ट्राइना करें ठीक है तो देखो मेरे पास था कारवाइट ठीक है जब उसको मैंने वाटर में मिलाया पानी में मिलाया तो उसमें से एक गैस रिलीज हुई जिसको आप लोग देख रहे थे उसको कहते हैं एसिटिलीन गैस तो आप लोग जब गैस वेल्डिंग कराने जाते हो तो यही गैस होती है एक अक्सीजन का सिलेंडर होता है और इसका सिलेंडर होता है तो आप लोग देखो अब नेक्स एक्सपेरिमेंट इसको रखते हैं साइड में बंद कर दढ़े नहीं तो आगाग लग जाएगी अब लगाँ साइड में अब देखो जो अगला एक्सपेरिमेंट है वो क्या है तो इसको बिल्कुल घर पे ट्राई ना करो नहीं तो आपका हाथ भी जल जाएगा और पता भी नहीं चलेगा कि मतलब कैसे होता है तो आप लोग देखते रहो ये मेरे पास है जादू वाला पानी अभी मैं बता देऊंगा कौन सा पानी है अब मैंने इसको यहाँ पे डाल दिया ठीक है डालने के बाद मैंने क्या किया इस हाथ में ये जादू वाला पानी नहीं है नॉर्मल वाटर है ठीक है अब देखो मैंने इस पे अपने हाथ पे जादू वाला पानी डाल दिया अब देहान दो आप लोग तो देखते जाओ अब कौन सी ट्रिक होगी ये ये तो कृपिया घर पे ट्राई तो बिल्कुल ना करें ये आप लोग देख सकते हो तो इसमें ट्रिक क्या थी ट्रिक ये थी कि मेरे हाथ में था ये मेरे हाथ में था थीनर और थीनर होता है एलकोहॉलिक क्या होता है एलकोहॉलिक तो एलकोहॉलिक का मतलब ये होता है जैसे हम आप इसमें आग लगाएंगे तो मैंने क्या किया था, पहले अपने हाथ को पानी में डिप कर लिया था, ताकि मुझको जले नहाँ, अगर जिस भाग पे, क्या कहते हैं, पानी नहीं लगा रहा है, उस भाग पे जलेगा, जैसे देखो, अभी मुझे हलकी सी जलन हुई, यहाँ पे, तो यहाँ पे पानी न पनो लो को सब्सक्राइब करो